इतनी प्यारी हो सामने हम काबू में कैसे रहे।
हेलो गाइस, आज का video बहुत ही ज़्यादा कमाल का होने वाला है। गाइस, जैसा कि आपने अभी video के स्टार्टिंग में जिस वायरल स्टेटस video को देखा, दोस्तों आज मैं आपको कुछ इस तरह का स्टेटस video बनाकर सिखाने वाला हूं। और दोस्तों आप यहां पर अपने खुद के फ़ोटो से कुछ इस तरह का स्टेटस video बना सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग भी अपने खुद के फ़ोटो से कुछ इस तरह का स्टेटस video बनाना चाहते हैं तो आप लोग देखते रहिए इस video को एंड तक बिना स्किप किए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑन नोटिफिकेशन को ऑन कर देना, क्योंकि दोस्तों मैं अपने चैनल पर ऐसे ही video लेकर आता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। गाइस, आपको kinemaster App की लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आपको लिंक पर क्लिक करके kinemaster App को download कर लेना है। download होने के बाद kinemaster App को ओपन करना है। ओपन करते ही दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन आ जाएंगे। तो आपको video को बनाने के लिए प्लस वाला ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको नाइन रेशो सिक्सटी वाली साइज को यहाँ पर सिलेक्ट करना है। आपको लेफ्ट साइड में एक सेटिंग वाला आइकन दिख रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। आपको नीचे editing वाला ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। आपको ऊपर एक ऑप्शन मिल रहा है default direction of a photo clip, आपको इसकी डायरेक्शन को 0.1 पर कर देना है। इस तरह से आपको भी 0.1 पर कर देना है। आपको नीचे यहाँ पर चार ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको सेकंड नंबर वाले ऑप्शन को फिल स्क्रीन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। फिल स्क्रीन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते ही दोस्तों आप जो भी फोटो या वॉलपेपर को सिलेक्ट करेंगे तो आपके वॉलपेपर ऑटोमेटिक फुल स्क्रीन में लग जाएंगे। तो आपको फिल स्क्रीन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। ऊपर डन वाला ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। मीडिया वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके मोबाइल की गैलरी ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों आपको यहाँ से उस फोटो के वॉलपेपर को सिलेक्ट करना है जिस पर भी आप video को बनाना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप अपनी फ़ोटो के किसी वॉलपेपर को सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों आपको यहाँ पर पहले चार वॉलपेपर को इसमें सिलेक्ट करना है। इस तरह से आपको चार वॉलपेपरों को इसमें सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट होने के बाद आपको बैक आना है। इस वॉलपेपर की लेयर को इस तरह से जूम कर लेना है। थोड़ा सा आपको इसको जूम करना है इस तरह से। जूम होने के बाद आपको जो चौथा वॉलपेपर है उस पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद इसकी डायरेक्शन को आपको लंबा कर देना है इस तरह से। इस तरह से दोस्तों आपको इसकी डायरेक्शन को जीरो थ्री पर यहाँ पर कर देना है इस तरह से। आप देख सकते हैं जीरो टू तक हमारी डायरेक्शन हो चुकी है। आपको ऊपर डायरेक्शन वाला ऑप्शन मिल रहा है। इस तरह से दोस्तों आपको जीरो थ्री तक इस वॉलपेपर की डायरेक्शन को कर देना है। आप देख सकते हैं इस तरह से बैक आ जाना है। फिर से मीडिया वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ से आपको फिर से इसमें चार वॉलपेपर को इसमें सिलेक्ट करना है।
तो आप देख सकते हैं मैंने चार वॉलपेपर को इसमें सेलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट होने के बाद आपको चौथे वॉलपेपर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद इसकी डायरेक्शन को जीरो थ्री तक यहाँ पर बढ़ा देना है, इस तरह से। आप देख सकते हैं मैंने जीरो थ्री तक इसकी डायरेक्शन को बढ़ा दिया है। इसी तरह से आपको भी जीरो थ्री तक इसकी डायरेक्शन को बढ़ा देना है। बैक आना है, फिर से मीडिया वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर से यहाँ पर चार वॉलपेपर को इसमें सेलेक्ट करना है। दोस्तों अगर आपके पास ज़्यादा फोटो या वॉलपेपर ना हो तो आप उनको डबल बार भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने फिर से चार वॉलपेपर को इसमें सेलेक्ट कर लिया है। बैक आ जाना है, चौथे वॉलपेपर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद इसकी डायरेक्शन को जीरो थ्री तक बढ़ा देना है। इस तरह से आपको इसकी डायरेक्शन को जीरो थ्री तक यहाँ पर बढ़ा देना है। बैक आ जाना है, फिर से मीडिया वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, चार वॉलपेपरों को फिर से सिलेक्ट करना है। आप देख सकते हैं मैंने चार वॉलपेपरों को फिर से सिलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट होने के बाद आपको चौथे चौथे वॉलपेपर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद इसकी डायरेक्शन को जीरो थ्री तक बढ़ा देना है। दोस्तों आपको ऊपर डायरेक्शन वाला ऑप्शन मिल जाता है, इसमें देखकर आप जीरो थ्री तक इसकी डायरेक्शन को बढ़ा सकते हैं इस तरह से। तो आप देख सकते हैं मैंने जीरो थ्री तक इसकी डायरेक्शन को बढ़ा दिया है। दोस्तों आप यहाँ पर जितना लंबा भी वीडियो को बनाना चाहते हैं आप यहाँ पर बना सकते हैं। आपको चार वॉलपेपरों को सिलेक्ट करते जाना है और चौथे वॉलपेपर की लेयर को जीरो थ्री तक बढ़ाते जाना है। तो यहाँ पर हमारी वीडियो चौदह सेकंड की हो चुकी है, तो हम यहाँ पर चौदह सेकंड की ही वीडियो बनाएंगे। अगर आप इसको और लंबा करना चाहते हैं तो आपको फिर से चार वॉलपेपरों को सिलेक्ट करना है और चौथे वॉलपेपर की लेयर को आपको जीरो थ्री तक बढ़ा देना है। इस तरह से आपको करते जाना है। तो यहाँ पर आपको फर्स्ट पोजीशन पर आना है। आपने जो वॉलपेपर की लेयर को जूम किया था आपको अब जूम आउट कर लेना है। इस तरह से आपको वॉलपेपर की लेयर को जूम आउट कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने वॉलपेपर की लेयर को जूम आउट कर लिया है। आपको लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद मीडिया पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको एक ब्लैक स्क्रीन lyrics video को इसमें सेलेक्ट करना है इस तरह से। सिलेक्ट होने के बाद आपको इस ब्लैक स्क्रीन वीडियो को नीचे साइड में इसको लगाना है। इस तरह से आपको नीचे साइड में इसको लगा देना है। आपको यहाँ से नीचे जाना है। नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ब्लेंडिंग, इस पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको स्क्रीन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, बैक आ जाना है। आपकी ब्लैक स्क्रीन वीडियो कुछ इस तरह से लग जाएगी, आप देख सकते हैं।
आपको फिर से लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद मीडिया पर क्लिक करना है। आपको इसमें एक शाडो पीएनजी इमेज को इसमें सेलेक्ट करना है। आपको इस पीएनजी इमेज की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आपको लिंक पर क्लिक करके पीएनजी इमेज को डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों इस वीडियो को बनाने में जो भी मटेरियल यूज होगा आपको उन सभी का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको सभी वीडियो इफेक्ट को डाउनलोड कर लेना है। और दोस्तों आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी सभी वीडियो और इफेक्ट फ्री में मिल जाएंगे। तो आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी। आपको लिंक पर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है। और दोस्तों आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर kinemaster pro app भी मिल जाएगा, तो आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है और kinemaster pro app को डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों आपको इस तरह से इस शाडो पीएनजी इमेज को इसमें सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट होने के बाद इस पीएनजी इमेज को खींचकर फुल स्क्रीन में इस तरह से लगा लेना है। आपको लेफ्ट साइड में एक थ्री डॉट वाला ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको सेंड टू बैक पर क्लिक करना है। इस तरह से बैक आ जाना है। पीएनजी इमेज की लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद इसकी लेयर को खींचकर वीडियो को लेयर के बराबर कर देना है। बैक आना है, फर्स्ट पोजीशन पर आना है। लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद मीडिया पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको इसमें एक पार्टिकल effect video को सिलेक्ट करना है। तो आप देख सकते हैं मैंने effect video को सिलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट होने के बाद आपको इस effect video को फुल स्क्रीन में लगा लेना है। आप इसको खींचकर इस तरह से फुल स्क्रीन में लगा सकते हैं। आपको यहाँ से नीचे जाना, नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन मिल रहा है ब्लेंडिंग, इस पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको स्क्रीन वाला ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, बैक आ जाना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी वीडियो कुछ इस तरह से यहाँ पर एडिट हो चुकी है। आपको फिर से लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद मीडिया पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको इसमें एक इफेक्ट को सिलेक्ट करना है। तो आप देख सकते हैं मैंने इफेक्ट को सिलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट होने के बाद आपको इस इफेक्ट को फुल स्क्रीन में लगा लेना है। फुल स्क्रीन में लगाने के लिए आपको कैंची के ऑप्शन के बगल में एक ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपका इफेक्ट फुल स्क्रीन में लग जाएगा। आपको ऊपर एक ऑप्शन मिल रहा है स्पीड स्क्रीन, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ से आपको नीचे जाना है। नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है ब्लेंडिंग, इस पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको स्क्रीन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, बैक आ जाना है। आपको फिर से लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद मीडिया पर, मीडिया पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ से आपको इसमें एक बॉर्डर लाइन को सिलेक्ट करना है। तो आप देख सकते हैं मैंने बॉर्डर लाइन को सिलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट होने के बाद आपको कैची के ऑप्शन के बगल में एक ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपकी बॉर्डर लाइन फुल स्क्रीन में लग जाएगी। आपको बैक आ जाना है। बॉर्डर लाइन की लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद इसकी लेयर को खींचकर वीडियो को लेयर के बराबर, बराबर कर देना है। बैक आ जाना है, फर्स्ट पोजीशन पर आना है।
दोस्तों आपने यहाँ पर जो चौथा वॉलपेपर इसमें सेलेक्ट किया था, जिसकी डायरेक्शन आपने जीरो थ्री तक यहाँ पर लंबी की थी, आपको उस वॉलपेपर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको एक ऑप्शन मिला है Clip Graphics, इस पर क्लिक करना है। यहाँ से यहाँ से आपको इसमें call mi dj वाली क्लिप को इसमें लगा देना है। इस तरह आपको call mi dj वाली क्लिप को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट होने के बाद तीसरे नंबर वाली call mi dj वाली क्लिप को इसमें लगा देना है इस तरह से। दोस्तों अगर आपके kinemaster App में call mi dj वाली क्लिप ऐड नहीं है तो मैंने इस video के डिस्क्रिप्शन में एक video का लिंक दे दिया है। उस video में मैंने बताया है कि आप सिर्फ एक मिनट में call mi dj वाली क्लिप को kinemaster App में कैसे ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको उस video को देख लेना है और call mi dj वाली क्लिप को kinemaster App में ऐड कर लेना है। दोस्तों आपको इस तरह से क्लिप को इसमें लगा देना है वॉलपेपर में। फिर से आपको यहाँ से आगे बढ़ाना है लेयर को। आपने जो चौथा वॉलपेपर यहाँ पर सिलेक्ट किया था, जिसकी लेयर आपने जीरो थ्री तक यहाँ पर लंबी की थी, आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको Clip Graphics पर क्लिक करना है। आपको call mi dj वाली क्लिप पर क्लिक करना है। इसमें आपको चौथे नंबर वाली क्लिप को लगा देना है। फिर से आपको चौथे नंबर वाले वॉलपेपर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद Clip Graphics पर क्लिक करना है। इसमें भी आपको call mi dj वाली क्लिप को लगा देना है। इसमें भी आपको तीसरे नंबर वाली call mi dj वाली क्लिप को लगा देना है। फिर आपको यहाँ पर लास्ट वाले वॉलपेपर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको Clip Graphics पर क्लिक करना है। इसमें भी आपको call mi dj वाली क्लिप को लगा देना है। आपको इसमें चौथे नंबर वाली क्लिप को लगा देना है। इस तरह से दोस्तों आपको वॉलपेपर में क्लिप को लगा देना है। तो आप देख सकते हैं हमारी video पूरी तरह से यहाँ पर एडिट हो चुकी है। अब हम video को चलाकर देखेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी video कितने अच्छे तरह से यहाँ पर एडिट हो चुकी है। अब दोस्तों आपको video की एक्स्ट्रा लेयर को पीछे से कट कर लेना है। कट करने के लिए आपको एक्स्ट्रा लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको कैची वाला ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से आपको trim to right to played पर क्लिक कर देना है। क्लिक कर दी आपके एक्स्ट्रा लेयर पीछे से कट हो जाएगी। इस तरह से आपको सभी एक्स्ट्रा लेयर को पीछे से कट कर लेना है। तो चलिए हम जल्दी से सभी एक्स्ट्रा लेयर को पीछे से कट कर लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी video पूरी तरह से यहाँ पर एडिट हो चुकी है। अब दोस्तों आपको इस video को सेव करना है। सेव करने के लिए आपको ऊपर एक ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ से आपको video की क्वालिटी को सिलेक्ट कर लेना है, जिस भी क्वालिटी में आप video को download करना चाहते हैं। तो यहाँ यहाँ से हम इसको दस सौ अस्सी पी की क्वालिटी में इसको download करेंगे। download करने के लिए आपको नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है एक्सपोर्ट, यहाँ पर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपकी video download होने लगी। तो दोस्तों आप इसी तरह से अपनी फ़ोटो लगाकर या किसी वॉलपेपर को लगाकर न्यू वायरल स्टेटस video बना सकते हैं। दोस्तों अगर आपको video बनाने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों अगर ये video अच्छी लगी हो तो video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।